दोस्तों आप सभी को सुबह का प्यार भरा नमस्कार। इस समय हम हैं कैंची धाम में, जो कि है बाबा नीब करोरी जी का आश्रम। और आप यहाँ पर मेरे पीछे देख सकते हैं, यहाँ पर मंदिर बना हुआ है और ये स्थान प्रकृति की गोद में बसा हुआ दोस्तों इतना भव्य है और इतना सुंदर है कि आप यहाँ का जब ये अद्भुत व्यू देखेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा प्रसन्नता होगी, आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पर शांति मिलेगी। अब इस आश्रम के बारे में क्या विशेषता है इसके बारे में मैं बहुत ज़्यादा नहीं जानता हूँ, लेकिन मैं आपको इतना बताना चाहूँगा कि इस आश्रम पर एप्पल के मालिक स्टीव जॉब्स और फेसबुक के मालिक मार्क जुकरबर्ग भी यहाँ पर आ चुके हैं, रात को रुके हैं और उनकी जो भी प्रॉब्लम थी वो बाबा जी ने दूर कर दी। तो जब मैंने नैनीताल यात्रा की प्लानिंग की तो मैंने सोचा कि जब जा ही रहा हूँ वहाँ पर तो सबसे पहले रात में वहीं जाकर रुकेंगे, क्योंकि पहुँचते हुए रात हो जाएगी। तो मैं यहाँ पर रात में रुका दोस्तों, और मैं आपको दिखाना चाहूँगा मेरे पीछे वहाँ पर एकदम ठीक गेट के सामने ही मैंने कमरा लिया था और सुबह 7 बजे से यहाँ मंदिर खुल जाता है और हमने दर्शन किया। अब वहाँ पर कैमरा ले जाना अलाउ नहीं है, इसलिए मैं आपको रोड से चलकर बाबा जी के दर्शन करवा देता हूँ। और उससे पहले मैं अपने पीछे के कैमरे से आप लोगों को यहाँ का व्यू दिखाना चाहूँगा, जो कि बहुत ही भव्य और क्योंकि ये पहाड़ों का जो नज़ारा है वो आपको बहुत ही ज़्यादा मन को प्रसन्नता देगा, शांति देगी। तो अब आप आइए, अब आप यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले ये है झरना। यहाँ पर बहुत ही सुंदर निर्मल पानी बह रहा है, जो कि एक अजीब सी एक अच्छी सी शांति आपको देगा। अब आप वहाँ पर देखेंगे धूप आ चुकी है पहाड़ों पर, लेकिन अभी यहाँ तक नहीं पहुँची है और यहाँ से ये पानी बहता हुआ जा रहा है दोस्तों। यहाँ से आप देखेंगे ये पहाड़ों पर इतने ऊंचे ऊंचे पेड़ हैं। और अब आप देख रहे हैं बाबा जी का ये मंदिर, और यहाँ पर लिखा है आप श्री भगवान के दरबार में प्रवेश कर रहे हैं। यहाँ से भी मैं आपको व्यू दिखाना चाहूँगा। वहाँ पर आप देखेंगे इतने बड़े बड़े पत्थर हैं और ये यहाँ का सुंदर मनोरम दृश्य आपको इतना रोमांचित कर देगा कि आप अपनी सारी परेशानियों को भूल जाएंगे। क्यों भाई rahul, ठंडी लग रही है?
नहीं।
और यहाँ देखो हम लोग चप्पल जूते अपने सब उतार दिए हैं वहाँ पर अपने उसमें।
देखिए वहाँ मछलियाँ भी हैं।
यहाँ मछलियाँ भी हैं, ये देख सकते हैं। इसमें बहुत बड़ी बड़ी तो नहीं, लेकिन मछलियाँ यहाँ तैर रही हैं। आप लोग देख रहे होंगे बहुत ही क्लियर पानी है, साफ सुथरा। तो अब मैं आपको चल के बाबा जी के दर्शन करवाता हूँ यहाँ से। rahul आगे चलो दिखाओ। मैं यहाँ से मंदिर से थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं श्री कैंची धाम परम पूज्य श्री नीब करोरी महाराज यहाँ पर लिखा हुआ है। यहाँ से आप देख सकते हैं मंदिर। यहाँ पर ये वैष्णो देवी जी का मंदिर है, ये माता जी का मंदिर है। और यहाँ से आप बाबा जी के दर्शन कर सकते हैं। मैं थोड़ा सा जूम करना चाहूँगा।
यहाँ पर आप देख सकते हैं ये नीब करोरी जी महाराज वहाँ पर बैठे हुए हैं दोस्तों, वहाँ पर। और ये है उनका मंदिर। और यहाँ से आप एक बार फिर से पहाड़ों का व्यू देख सकते हैं। वहाँ पर धूप आ चुकी है। और यहाँ पर हम लोगों ने कुछ खाया था और वहाँ पर हम लोग रुके हुए हैं दोस्तों। वहाँ पर हमारी बाइक खड़ी हुई है। तो अब मैं यहाँ से चल रहा हूँ नैनीताल के लिए। यहाँ का सब कुछ हमने दिखा दिया और आप देख सकते हैं। और पहाड़ों में गाड़ियाँ चलाना काफ़ी मुश्किल होता है, इसलिए हम जल्दी से यहाँ से निकलते हैं और पहुँचते हैं नैनीताल। फिर वहाँ पर आपको सारी चीज़ें दिखाते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अब हम यहाँ से निकल रहे हैं। फिर कभी ज़िंदगी में दोबारा मौका मिला तो फिर बाबा जी के दर्शन जरूर करेंगे। लो पकड़ो। तो यहाँ से शुरुआत होती है एक ऐसे एडवेंचर की जो कि हमने इससे पहले कहीं भी नहीं देखा था, या तो हमने फिल्मों में या तो हमने फोटो में देखा था। जब हम कैंची धाम पहुंचे थे तो रात हो गई थी और उसके बाद जब हमने सुबह से नैनीताल जाना शुरू किया, जो कि कैंची धाम से लगभग 20 किलोमीटर दूर है, तो रास्ते में हमें ऐसे ऐसे प्राकृतिक नज़ारे देखने को मिले, जैसे कि पहाड़, आसमान को छूते हुए पहाड़, उस पर पेड़ पौधे, हरियाली और स्वच्छता। ये इतना ज़्यादा आंखों को पसंद आई कि आपकी इच्छा करेगी कि आप हर एक मोड़ पर रुकें और एक फ़ोटो खींचें। और इसी वजह से कैंची धाम से 20 किलोमीटर मात्र दूर है नैनीताल, और वहाँ पर पहुँचने में हमें काफ़ी देर लग गई, क्योंकि हम जहाँ भी देखते थे अच्छा वहाँ पर हम रुकते थे, फ़ोटो खींचते थे, तो जिसकी वजह से काफ़ी देर हो गई। और इससे पहले हमने इसलिए नहीं देखा था क्योंकि हम मैदानी क्षेत्र के हैं, उत्तर प्रदेश के, वहाँ पर सिर्फ मैदान है, लेकिन यहाँ पर जो पहाड़ हैं, आसमान को छूते हुए पहाड़, उस पर पेड़ पौधे, हरियाली, स्वच्छता, ये आंखों को आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी दोस्तों। ये क्या कर रहे हो भाई? <laughs> तो कैसा लगा ये व्यू पॉइंट आपको? मतलब ये व्यू पॉइंट मेरे हिसाब से मैं यहाँ पर रुका हूँ, बाकी व्यू पॉइंट तो आगे है शायद कहीं। तो ये है यहाँ का व्यू पॉइंट। ओ my God, क्या सीन है। ये पहाड़ ही पहाड़, नीला आसमान, स्वच्छ हवा, गजब का मजा आ रहा है भाई। तबीयत खुश हो गई एकदम।
और इन पहाड़ी रास्तों पर चलते हुए आपको ध्यान भी देना होगा कि कुछ जगह लिखा भी रहता है बोर्ड पर कि आगे पत्थर गिर सकता है, तो वहां पर आपको ध्यान देना होगा। और जब भी आप जाएं, अगर आप बाइक से जा रहे हैं तो आपको एक अच्छा सा हेलमेट पहन के जरूर जाना चाहिए। और इसके बाद मैंने सोचा कि अगर इन पहाड़ों में मैं अपनी बाइक को चलाते हुए वीडियो बनाऊं तो मुझे काफ़ी अच्छा लगेगा। तो इसीलिए मैंने एक अपाचे वाले भाई थे, उनसे मैंने रिक्वेस्ट की, मैं उनकी बाइक के पीछे बैठ गया और rahul बाइक चला रहे हैं। और आप देख रहे हैं कि कितनी अच्छी लग रही है R15 भी, और पीछे का जो व्यू है वो काफ़ी अच्छा लग रहा है। और उसके बाद हमने भाई को धन्यवाद भी दिया, आप उनको भी देख सकते हैं।
एक मिनट, इन भैया के साथ हमने वीडियो बनाई इनकी अपाची पर और इनका बहुत बहुत धन्यवाद। क्या नाम भैया आपका? अनिल। अनिल नाम है भैया का। इन्होंने अपनी बाइक पर हमें बैठाकर वीडियो बनाने की अनुमति दी, इसके लिए इनका दिल से धन्यवाद। दोस्तों, इस समय हम नैनीताल में पहुंच चुके हैं और पहुंचने के बाद सबसे पहले हम सोच रहे हैं कि मां नैना देवी के दर्शन करेंगे और उसके बाद नैनीताल आप लोगों को घुमाएंगे और खुद भी घूमेंगे। आ जाओ भाई, कब तक सेल्फी लोगे? तो यहाँ माता जी का मंदिर है पीछे और यहाँ पर मैच हो रहा है, ये क्रिकेट ग्राउंड है और ये पार्किंग है दोस्तों। यहाँ 25 रुपए में हमने अपनी R15 को पार्क किया है और जैसे ही हम यहाँ पर दर्शन करेंगे फिर चलकर आपको उधर झील का नज़ारा दिखाएंगे। दोस्तों, इस समय मैं नैना देवी के मंदिर में हूँ। यहाँ पीछे ये माता जी का मंदिर है और उधर भैरव का मंदिर है और उधर हनुमान जी का मंदिर है दोस्तों। और यहाँ पर मंदिर में हमने दर्शन करने के बाद अब हम आपको यहाँ पर इधर से दिखा रहे हैं, ये है झील और ये सरोवर की जगह है। यहाँ पर आपको बहुत से सरोवर मिलेंगे, घूमने की बहुत सारी जगह है। अगर आप आएंगे तो सबके आप घूम सकते हैं, हर जगह आप जा सकते हैं जितना आपके पास टाइम होगा। और एक चीज़ मैं आपको यहाँ दिखाना चाहूँगा, आप यहाँ पर देखेंगे मछलियाँ हैं इस झील में और बड़ी बड़ी मछलियाँ हैं, कितना स्वतंत्र रूप से इस पानी में टहल रही हैं। क्या भव्य नज़ारा है यहाँ का। और पीछे माता जी का मंदिर, पीछे पहाड़ ही पहाड़।
साइकिल घूमेंगे। दोस्तों, इस समय हम नैनीताल की नैनी झील पर हैं और पीछे का आप हमारे सीन देख सकते हैं। यहाँ पर आने पर बहुत ही अच्छा लग रहा है। अब मैं अपने बैक कैमरे से आपको दिखाना चाहूँगा यहाँ का थोड़ा सा सुंदर सा दृश्य, जिससे आप लोगों को देखकर काफ़ी मजा आए। तो यहाँ पर अब आप देख सकते हैं पहाड़ ही पहाड़ और ये सरोवर की नगरी है। यहाँ पर आप देखेंगे I love Nainital India इस पर लिखा हुआ है। मुझे काफ़ी खुशी होती है कि हमारे इंडिया में ऐसे भी पर्यटक स्थल हैं, ऐसे ऐसे राज्य हैं जो कि काफ़ी खूबसूरत हैं। ऐसा लगता है ईश्वर ने इनको बहुत ही फुर्सत से बनाया है। तो अब मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँगा, ये नैनी झील है दोस्तों। यहाँ पर आप बोटिंग कर सकते हैं, यहाँ पर बोट ही बोट है। और यहाँ पर आप देखेंगे कुछ लोग बोटिंग भी कर रहे हैं वहाँ पर दूर से। और अब आप पहाड़ का दृश्य देख सकते हैं जो कि आपके मन को मोह लेगा। और यहाँ से पूरा नैनीताल मैं आपको घुमाना चाहूँगा। और इसमें मछलियाँ हैं, इसलिए इसमें कुछ भी न डालें। आप नीचे मछलियों को देख सकते हैं, नहीं तो आपको जुर्माना भी देना पड़ सकता है। यहाँ पर आपके पास जितना भी पैसा हो, जितना भी टाइम हो, आप सब कुछ कर सकते हैं। पूरा आप अपना टाइम व्यतीत कर सकते हैं, आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। अब मैं आपको वहाँ पर दिखाना चाहूँगा, और rahul, जहाँ पर लिखा है भाई I love Nainital, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लिखा है I love Nainital. अब देखो आप लोग, I love Nainital India. और यहाँ नज़दीक से मैं आपको दिखाना चाहूँगा। अब आप नैनीताल यहाँ से देखें, फिर उसके बाद आप नैनीताल यहाँ से देखें। तो दोस्तों, आपको नैनीताल कितना पसंद आया आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अब हमने आपको यहाँ पर सभी जगहों के दर्शन करा दिए हैं, घुमा दिए हैं। फिलहाल अभी हमारे पास बहुत ज़्यादा समय नहीं है, इसलिए हम लोग यहाँ से निकलेंगे। जितना हो सका हम लोगों ने आप लोगों को दिखाया। अब अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आप हमारे इस चैनल को mintu को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। अब हम आपको ऐसे अच्छे अच्छे ब्लॉग देने की कोशिश करेंगे। तो हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।
और नैनीताल घूमने के बाद जब हम वापस आने लगे तो हमें रास्ते में भी कुछ अच्छे अच्छे प्राकृतिक नज़ारे देखने को मिले, जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगेंगे, क्योंकि ऐसे ऐसे व्यू पॉइंट है, जब आप पहाड़ देखेंगे तो ये आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे दोस्तों। तो अब आप इनका लुत्फ़ लें, इनका मज़ा लें। और मेरी वीडियो को अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।